देखिए, जिन लोगों को नहीं समझ में आ रहा है वो एक कॉपी और पेन, जो मैंने कहा था जैसा कि एक कॉपी और पेन लीजिए, नोट बनाइए, तो उसमें जो आपको इम्पोर्टेंट लगे या जो नया लगे उस चीज़ को आप लिखना शुरू करें और रिपीटेशन करें। रिपीटेशन मतलब ये हुआ कि जैसे एक बार में नहीं समझ में आया तो उसे रिपीट कर लें, रिपीट करके उस लाइन को एक बार दो बार फिर से रिपीट करें जहाँ पे आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है कि नहीं समझ में आया, ऊपर से निकल गया। तो जब रिपीट करेंगे तो रिपीट से क्या होगा, एक बार में नहीं समझेगा, माइंड रीड करेगा। क्योंकि आप ज़रा सा अपने सिस्टम को समझें, हमारा भी एक माइंड जो होता है स्कैन करता है, ठीक है। ये जो आँख है स्कैन करके और माइंड उसे स्टोर करता है, रीड करता है। तो ठीक से अगर स्कैन नहीं हो पाता तो देखिए वो चीज़ें क्या हुआ होता है कि वो चीज़ें वर्ड कवर नहीं करती। कभी-कभी आप देखिए स्कैन कराएं कराने जाएं, फ़ोटो कॉपी कराने जाएं तो क्या होता है कि वो स्पष्ट नहीं आता है। लेकिन अगर अच्छा से स्कैनिंग हो गई, लाइट उस पर पड़ गई ठीक से, तो स्कैन कर लेता है, जिससे स्पष्टता दिखने लगती है। तो ऐसे हमारा भी माइंड सिस्टम होता है। यहाँ ये जो मैंने पिक्सल बताया है, ये ब्लॉक के रूप में जितने भी ब्लॉक हैं, इस पिक्सल को समझेंगे तो पिक्सल में देखिए दो चीज़ें होती हैं। पिक्सल आप कैमरे में भी देखिए वहाँ भी पिक्सल होता है, और जो आप L C D L E D देखते हैं वहाँ भी पिक्सल होता है। और पिक्सल में क्या होता है, इमेज बनता है। इमेज जो हमको दिखता है वहाँ से लाइट ज़रूरत होती है। लाइट क्या होता है, प्रकाश। प्रकाश क्या है, एनर्जी। एनर्जी क्या है, ऊर्जा, ठीक है। और इसी को स्टोर करने की ज़रूरत होती है। स्टोर में किस में होता है, कैपेसिटर में। कैपेसिटर में जो स्टोर होता है वो क्या होता है, एनर्जी। एनर्जी क्या है, ऊर्जा। ऊर्जा क्या है, प्रकाश भी एक एनर्जी है, ठीक है। तो ये जो लाइट सिस्टम है वो चाहे जिस इसका जो केवल रूपांतरण है यानी ट्रांसफॉर्मेशन है, अलग अलग रूप में अलग अलग इफेक्ट है जिसे ऊर्जा कहते हैं। तो इसमें भी आपका जो ये दिखता है आँख से, एक शटर के तरीके से काम करता है कि एक बार खुलता है एक बार बंद होता है, ओपन क्लोज की तरह ये पिक्सल भी काम करता है। तो देखिए जब ओपन होता है तो उस समय वो कैच कर रहा होता है जैसे आँख हमारी है, और जब जैसे शटर बंद होता है तो उस समय क्या होता है, स्टोर कर रहा होता है। तो ये सारी लाइनिंग के रूप में स्कैन करता है। तो ये जैसे कि मैंने बताया था कि सारा यूनिवर्स में जो सिस्टम है एक लाइन के रूप में हर चीज़ें अवेलेबल है। एक शटर है वो खुलता है बंद होता है, यानी आप दोनों काम होता है, स्टोर करने का भी और दिखाने का भी, ठीक है। तो ये दोनों काम हो जाता है, इसलिए हमारी एनर्जी जो स्टोर भी हो जाती है और उसी के रूप में दिखाई भी देता है। इसे हम जब प्रैक्टिकली करेंगे तो उसमें अभी हमारे पास कुछ ऐसा इमेजेज नहीं है जो आपको हम इस चीज़ को बता सकें, लेकिन हम वो भी एक आर्टिफिशियल तरीके से कोशिश करेंगे समझाने के लिए, बताने के लिए, जिससे ये काफ़ी आसान होगा। क्योंकि इंटरनल स्ट्रक्चर आप देखेंगे इसका पैनल का, तो यहाँ पे भी आपको देखने के लिए इंस्ट्रूमेंट होने चाहिए, जिसे लेज़र कैमरे की ज़रूरत होती है, उससे उससे भी अगर आप देखेंगे तो इकट्ठा पूरे को देखने के लिए काफ़ी प्रॉब्लम होगा। एक एक एरिया पे, क्योंकि इतने सारे लाखों पिक्सल होते हैं कि किसी चीज़ को देखना बहुत ही कठिन है। लेकिन उससे क्या होता है कि एक एरिया को देख के सारे एरिया को जो है एक गेस लगाकर जो है इसकी ड्राइंग या समझ जो है पैदा की जाती है। क्योंकि सबसे ज़्यादा देखिए हमारे पास जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो कॉन्शियस है, ठीक है। और हमारे पास जो सिस्टम है उसमें बहुत सारे सिस्टम, बहुत सारे ऐसे सेंसर हैं कि जिसे हम एक्टिवेट ही नहीं किए हैं, यानी जिसके जिसके फंक्शन को हम नहीं समझते उसे एक्टिवेट कैसे करें, ठीक है। क्योंकि हमारे पास जो कॉल आए थे उसमें ये हुआ कि आपको ये सारे चीज़ें कहाँ से मिलता है। हमने कहा, यानी जवाब तो दिए लेकिन शायद उनको ना समझ में आया हो, तो आप थोड़ा-थोड़ा समझने की कोशिश करें, जो नया लगे उसे लिख लें और जो अच्छा लगे वो भी। तो उसमें क्या होगा, एक आपका वो तैयार होगा जो नोटबुक होता है एक्सपीरियंस वाला, वो आप काफ़ी हेल्प करेगा और रिपीटेशन के लिए भी जो है काफ़ी हेल्प होगा। तो इसमें आपको जो बताने की जो मेरा ज़रूरत था, पहले अपने आप को सारे सिस्टम को आप समझें कि हमारे पास जो ईश्वर ने जो दे रखा है सेंसर, उस चीज़ का आप पहले उसको समझें कि काम कैसे करता है। क्योंकि ये सारी चीज़ें जितने भी टेक्नोलॉजी है, इलेक्ट्रॉनिक्स है या किसी भी चीज़ में, सबका इसका बहुत बड़ा योगदान है, ठीक है, सारे सिस्टम का। इसी सिस्टम से ये सारी चीज़ जो पहले इमेज में होते हैं वही चीज़ बाद में प्रकट होते हैं। और ये सारे चीज़ों को बनाने बिगाड़ने का जो काम है इसका यही सब है। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो सेंसर के रूप में हमारी, जैसे आँख है, कान है, मुंह है, तो इन तीनों सिस्टम को आप समझेंगे, खाली तीन ही का, मन तो बाद में और और सारी चीज़ें बाद में, पहले इस तीनों का फंक्शन आप समझेंगे कि जैसे आँख हमारा हुआ एक कैमरे की तरह बिहेव करता है, ठीक है, और कैमरा क्या करता है, कैमरा इमेज लेता है, देखता है और इमेज लेकर उसे स्टोर करता है। स्टोर ही हमारा एक पैरामीटर तैयार होता है अंदर इमेज के रूप में, जिसे हम पास्ट की मेमोरी में उसे हम यूज़ करते हैं डेटा के रूप में। उसी से उसका जो जो हमारा एक्सपीरियंस होता है उसी से उसकी जो है मैचिंग करते हैं, उसी हिसाब से उसके डिस्कशन अंदर करते हैं लॉजिक स्तर पे, ठीक है। तो उसी हिसाब से वो सारी चीज़ें हम किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। इन सारी चीज़ों को आप समझेंगे तो बहुत पहले तो थोड़ा सा लगेगा कि ऊपर से निकल गया, लेकिन ये सारी चीज़ें जब जैसे जैसे आप एक्टिव करेंगे तो वो क्या होगा, अपना काम करना शुरू करेंगे। एक्टिव मतलब सक्रिय होना शुरू होगा। जो चीज़ें बैठा था, जो चीज़ें पे हम ध्यान नहीं दिए, वो चीज़ें एक्टिव नहीं हुई। अभी इसमें देखें, जैसे ये हमारा टोटल ये जो पैनल है, पैनल में पिक्सल हैं, ये जितने ब्लॉक बने हैं। और ब्लॉक में अगर कोई भी इमेज बनता है, मान लीजिए आपके चेहरे का इमेज यहाँ पे स्क्रीन पे इतना पड़ा, अभी इस इसमें जो इफ़ेक्ट पड़ा है, यानी जो आपका इमेज पड़ा है, जैसे आप यहाँ पर देखते हैं तो इसी चीज़ को आप कल्पना करेंगे कि जैसे कैमरा होता है, कैमरे में क्या है कि जैसे ये आपका इसमें पिक्सल पिक्सल एरिया पे पड़ता है, तो जब उसे हम जूम करते हैं तो आपका मान लीजिए आँख इस इतने एरिया में है, तो जैसे जूम करते जाते हैं तो इस पिक्सल को बढ़ाते हैं। होता नहीं जिसमें अगर कम पिक्सल होता है तो पिक्चर फट जाता है एक मोमेंट में आकर बढ़ाते बढ़ाते। तो ऐसे पिक्सल को हम बढ़ाते बढ़ाते जाते हैं जाते हैं तो ये पिक्सल जूम होता है। जूम मतलब जैसे बड़ा किया जाता है। तो जितने अधिक पिक्सल होंगे, मान लीजिए इसमें अगर पिक्सल की संख्या ऐसे बढ़ गई, ये इतना, और फिर इस इसमें और बढ़ गया, फिर इसमें और बढ़ गया ऐसे, फिर इसमें और बढ़ गया, तो ये जो पिक्सल की काउंटिंग इसमें अधिक हो गई। अब इसकी जो है क्लियरिटी इस वाले से इस वाले से इसकी अधिक होगी। इसको जितना जूम करते जाएंगे, इसमें जितने हमारे महत्वपूर्ण जितने वो चीज़ें हैं इम्पोर्टेंट्स, वो चीज़ को हम देख पाएंगे। जैसे आँख की रेटिना को देखना है तो जूम करते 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 जाएं, ये जितनी पिक्सल हाई पिक्सल होंगे उससे जो है उसकी स्पष्टता एक एक नस को देख सकते हैं, एक सा, सारे नर्वस सिस्टम को क्लियर देख सकते हैं वो कैसे काम कर रहा है। ठीक है, क्योंकि हमारे इंटरनल भी जैसे इसमें बहुत सारे वायर जुड़े होते हैं, सर्किट बने होते हैं, सेक्शन बने होते हैं, तो ऐसे हमारे सारे सिस्टम भी जो है वायरिंग किए होते हैं, वो वो भी जुड़ा होता है एक सिस्टम से। उसमें बहुत सारे वायर, जैसे ये सारे नर्वस सिस्टम क्या है, एक वायर के तरीके से बिहेव करते हैं। जैसे इसमें भी वायरिंग होती है कि करंट और वोल्टेज का फ्लोइंग होता है, ऐसे हमारे इंटरनल इलेक्ट्रॉन के रूप में ब्लड में उसके जो है इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र होते रहते हैं। तो उसी के तरीके से हम इस चीज़ को जान सकते हैं, समझ सकते हैं। जो चीज़ें इस समय नया आने वाला है फील्ड में, या जो आ गया है, या जो चल रहा है, तो इसी तरीके से हम इस चीज़ को ऑब्जर्वेशन करते हैं, महसूस करते हैं, क्योंकि हमारे पास सबसे जो महत्वपूर्ण शक्ति है वो है समझ की और महसूस करने की शक्ति। ठीक है।